हेलो दोस्तों, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने कंप्यूटर का यूज करके या फिर अपने लैपटॉप का यूज करके कुछ इस तरीके का Diwali का प्रेजेंटेशन कैसे बना सकते हैं बिल्कुल आसान तरीके से, वो भी आप पावर पॉइंट का यूज करके बना सकते हैं। मतलब कुछ इस तरीके का Powerpoint Presentation आप बना सकते हैं बिल्कुल आसान तरीके से। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको स्टेप बाय स्टेप बताते हैं कि आप कुछ इस तरीके का एनिमेशन पावर पॉइंट में कैसे बनाएंगे। तो सबसे पहले तो आपको अपने सिस्टम में पावर पॉइंट को ओपन कर लेना होगा। तो यहाँ से आप चाहे सर्च पर क्लिक करके सर्च में जाने के बाद यहाँ से पावर पॉइंट को सर्च कर सकते हैं, या फिर यहाँ से हमने मान लीजिए स्टार्ट पर क्लिक किया। स्टार्ट पर क्लिक करने के बाद पावर पॉइंट का ऑप्शन दे रहा है, तो यहाँ से हम पावर पॉइंट पर क्लिक करके पावर पॉइंट को ओपन कर लेते हैं। अब पावर पॉइंट कुछ इस तरीके से हमारा ओपन हो गया। अब इसमें अलग-अलग ऑप्शन दे रहा है। मान लीजिए हमें ब्लैंक सीट लेना है तो यहाँ से ब्लैंक प्रेजेंटेशन पे क्लिक करेंगे तो हमारा ब्लैंक प्रेजेंटेशन ओपन हो जाएगा। अब ओपन होने के बाद ये दो जो एक्स्ट्रा दिख रहा है टेक्स्ट लिखने वाला, इसको हमें हटाना है। इसको हम सिलेक्ट करके लेफ्ट क्लिक करके सिलेक्ट कर लेंगे या फिर कंट्रोल ए करके पूरा सिलेक्ट कर लेंगे। दोनों तरीके से सिलेक्ट कर सकते हैं। सिलेक्ट करने के बाद इसको डिलीट कर देंगे। इतना हमने डिलीट किया। अब इतना डिलीट करने के बाद सबसे पहले आपको मेन चीज़ जो ध्यान देना होगा वो है कि इसमें बैकग्राउंड आपको चेंज करना है। मतलब बैकग्राउंड कलर आपको चेंज करके ब्लैक कर देना है। तो बैकग्राउंड कलर चेंज करने के लिए यहाँ से हम जाते हैं डिज़ाइन ऑप्शन में। डिज़ाइन में जाने के बाद यहाँ से देखेंगे फॉर्मेट बैकग्राउंड का ऑप्शन दिया है, तो हम फॉर्मेट बैकग्राउंड में जाके इसका कलर चेंज करना है। तो यहाँ से देखेंगे नीचे कलर वाला ऑप्शन दिया है, इस पर क्लिक करके हम यहाँ से ब्लैक कर देते हैं, क्योंकि और भी कोई बैकग्राउंड अगर हम लगाएंगे तो उतना अच्छा नहीं लगेगा, ब्लैक ज़्यादा सही लगेगा, इसीलिए हमने बैकग्राउंड को ब्लैक कर दिया। अब बैकग्राउंड ब्लैक करने के बाद इसमें शेप लेके आपको अलग-अलग बनाना है, तो उसके लिए हम यहाँ पर जाते हैं इंसर्ट पे। इंसर्ट पे जाने के बाद देखेंगे यहाँ पर शेप का ऑप्शन दे रहा है, तो शेप पर क्लिक करते हैं। शेप पर क्लिक करने के बाद सिंपल आपको यहाँ पर एक लाइन लेना होगा। तो यहाँ से हमने ये वाला लाइन ले लिया, सिंपल एक लाइन ले लेना होगा। फिर लाइन को लेने के बाद कुछ इस तरीके से यहाँ पर आपको एक सीधा लाइन खींच देना होगा। जैसे मान लीजिए अगर आप सीधा लाइन नहीं खींच पा रहे हैं तो आप शिफ्ट का यूज करके लाइन को खींच सकते हैं। अगर शिफ्ट का यूज करके इस लाइन को खींचेंगे तो लाइन ऑटोमेटिक सीधा ही रहेगा। फिर लाइन खींचने के बाद इस लाइन का साइज बढ़ाना है। शेप आउटलाइन पे जाएंगे। शेप आउटलाइन पे जाने के बाद और नीचे आएंगे, देखेंगे यहाँ पर वेट का ऑप्शन दिया है। वेट में जाने के बाद जितना वेट बढ़ाना चाहते हैं यहाँ से हम लाइन का वेट बढ़ा सकते हैं। मान लीजिए हमने लाइन का वेट इतना किया। फिर वेट इतना करने के बाद अब इसी लाइन में आपको अलग-अलग इफेक्ट लगाना है। तो इफेक्ट अभी हम थोड़ा आगे लगाते हैं। पहले जो जो शेप इसमें यूज हुआ है हम शेप को बनाकर कुछ इस तरीके से छोड़ देते हैं। अब इस शेप का मान लीजिए कलर चेंज करके फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं। तो इसका कलर चेंज करके मान लीजिए हमें रेड करना है या फिर येलो करना है, जो भी कलर आप इसका करना चाहते हैं कुछ इस तरीके से आप उस लाइन का कलर चेंज कर सकते हैं।
फिर उसके बाद जाते हैं हम दोबारा इंसर्ट पे। इंसर्ट पे जाने के बाद यहाँ से हमको एक दूसरा शेप लेना है, तो फिर से हम यहाँ पर शेप पे क्लिक करते हैं। शेप पे क्लिक करने के बाद अब आपको इस बार स्टार लेना है, तो यहाँ पर स्टार नहीं दिख रहा है, इसको हम स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे जाते हैं। नीचे जाने के बाद देखेंगे यहाँ पर अलग अलग पॉइंट वाला स्टार दिख रहा है, मतलब इसमें अलग अलग स्टार में प्लेयर्स दिख रहे हैं। यहाँ से हमें बत्तीस पॉइंट वाला स्टार लेना होगा, यहाँ से बत्तीस पॉइंट वाले पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फिर आपको शिफ्ट के साथ एक यहाँ पर बना लेना होगा। मतलब शिफ्ट के साथ बनाने का मतलब ये है, जिससे देखिए हमने शिफ्ट के साथ बनाया तो एकदम सर्कल बना। फिर इसी में आपको एक बिना शिफ्ट के साथ बनाकर दिखा देते हैं। जैसे मान लीजिए फिर से हमने यहाँ पर इंसर्ट पे गए, शेप पे गए, फिर स्क्रॉल करके हमने यहाँ से यही वाला शेप सिलेक्ट किया। उसके बाद अगर हम बिना शिफ्ट के बनाते हैं, देखिए एकदम सर्कल नहीं बनेगा। जैसे जैसे हमारा कर्सर आगे पीछे जाता है तो ये बराबर नहीं बन पाता है। इसीलिए हम अगर शिफ्ट का यूज करके बनाएं तो शिफ्ट का यूज करने के बाद देखिए ऑटोमेटिक ही बराबर हो जाता है। कुछ इस तरीके से आपको शिफ्ट का यूज करके बना लेना होगा, जैसे हमने ये बनाया है। फिर बनाने के बाद जब शेप के ऊपर क्लिक करेंगे, देखेंगे यहाँ पर ऊपर एक येलो पॉइंट दिख रहा होगा। इस येलो पॉइंट के ऊपर क्लिक करके आपको इसको अंदर की तरफ कर देना होगा। कुछ इस तरीके से देखेंगे ये बन जाएगा लाइट की तरह। फिर इसको हम इसी के ऊपर लगा देते हैं। इतना हमने इसके ऊपर लगा दिया। फिर इतना करने के बाद अब हमको थोड़ा सा मान लीजिए और अंदर की तरफ करना है, इसको थोड़ा और अंदर की तरफ कर देंगे। फिर इतना करने के बाद अब इसमें हमें ग्रेडियंट कलर करना है, क्योंकि ग्रेडियंट कलर करेंगे तभी जाके ये थोड़ा सही दिखेगा। जैसे मान लीजिए इस तरीके से है, अब इसमें ग्रेडियंट कलर करना है तो ग्रेडियंट कलर करने के लिए सबसे पहले जाएंगे शेप फिल पे। शेप फिल पे जाने के बाद फिर और नीचे आएंगे, देखेंगे यहाँ पर ग्रेडियंट का ऑप्शन दिया है, ग्रेडियंट पे जाना है। अब ग्रेडियंट में जाने के बाद देखेंगे यहाँ पर अलग अलग फॉर्मेट भी दिया है ग्रेडियंट का कि कौन सा आप लगाना चाहते हैं। मान लीजिए हमें ये वाला लगाना है, ये सेंटर से अलग है, तो मतलब सेंटर से ये डायरेक्ट दिया गया है कलर, मतलब सेंटर में डार्क है फिर साइड साइड ऐसे है, तो यही वाला फॉर्मेट मान लीजिए हमें लगाना है, तो ये वाला फॉर्मेट हमने ले लिया। फिर इसमें नॉर्मल था, अब इसमें कलर चेंज करना है तो फिर से हम शेप फिल पे जाते हैं, ग्रेडियंट पे जाते हैं। ग्रेडियंट पे जाने के बाद एकदम लास्ट में जब देखेंगे यहाँ से नीचे ऑप्शन दिया है मोर ग्रेडियंट का, तो आपको मोर ग्रेडियंट पर क्लिक करना होगा। मोर ग्रेडियंट पे क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पर देखेंगे ग्रेडियंट फिल पे टिक रहना चाहिए। उस पर टिक रहने के बाद इसको स्क्रॉल करके हम और नीचे जाएंगे, और नीचे जाने के बाद फिर देखेंगे यहाँ पर तीन कलर का स्टॉप दिख रहा है, तो यहाँ से हम पहले वाले स्टॉप पे क्लिक करते हैं। फिर उसके बाद यहाँ से कलर चेंज करने वाले में जाके यहाँ से मान लीजिए हमने इसको रेड कर दिया, रेड कर दिया। फिर उसके बाद यहाँ से मान लीजिए ये फिर रेड नहीं सही लग रहा है तो आप येलो कर दीजिए। यहाँ से मान लीजिए हमने इसको पहले वाले में येलो कर दिया। फिर यहाँ से हम दूसरे वाले लाइन पे क्लिक करते हैं, मतलब दूसरे वाले पॉइंट पे क्लिक करते हैं। फिर दूसरे वाले पॉइंट का भी कलर चेंज करना है तो यहाँ से हम कलर वाले में जाके मान लीजिए इसमें हमने ये कलर कर दिया।
फिर उसके बाद ऐसे ही तीसरे पॉइंट पर जाते हैं। तीसरे पॉइंट पर जाने के बाद मान लीजिए इसमें हमने रेड कर दिया, कुछ इस तरीके से तीन पॉइंट पर हमने कलर कर दिया। फिर उसके बाद हमारा बचता है लास्ट पॉइंट, या फिर मान लीजिए हमें सेंटर में भी रेड लगाना है तो यहाँ से हमने सेंटर में रेड लगा दिया। फिर उसके बाद लास्ट मतलब आउटलाइन जो है हमारा, आउटलाइन का कलर अब हमें चेंज करना है। अंदर हमने ग्रेडियंट कर दिया, अब आउटलाइन का कलर चेंज करना है। तो फिर से यहाँ पर हम जाएंगे शेप आउटलाइन। शेप आउटलाइन में जाके इसका कलर मान लीजिए हमने येलो कर दिया, कुछ इस तरीके से देख सकते हैं लाइट लग रहा है। अब इस लाइट को थोड़ा और सही बनाना है तो उसके लिए हम फिर से जाते हैं शेप आउटलाइन में। शेप आउटलाइन में जाने के बाद फिर से यहाँ पर हम जाते हैं वेट में, मतलब वेट तो मान लीजिए बढ़ाया हमने तो डैशेस में जाते हैं। डैशेस में जाने के बाद यहाँ से ये वाली लाइन हम ले लेते हैं, ये वाली लाइन या फिर ये वाली लाइन, आप दोनों में से कोई भी ले सकते हैं। मान लीजिए हमने ये डैश डैश वाली लाइन ले लिया, कुछ इस तरीके से हमने इतना कर दिया। अब इतना करने के बाद देख सकते हैं ये लाइट की तरह लग भी रहा है। इस तरीके से आपको कर लेना होगा। अगर आप इसका वेट बढ़ाना चाहते हैं तो वेट में जाके इसका वेट बढ़ा सकते हैं। मान लीजिए वेट बढ़ाने पे देख सकते हैं ये सही नहीं दिख रहा है, तो जितना हमारा है इतना ही हम रहने देते हैं। कुछ इस तरीके से हमारा पहला लाइट कंप्लीट हुआ। अभी ये सिर्फ लाइट बना है, अब इसमें मेन इफेक्ट लगाना बचा है, इफेक्ट ही मेन है। तो यहाँ से हमने लाइन पर क्लिक किया। ध्यान देना है आपको, पहले इसमें नहीं लगाना है, पहले लाइन, लाइन जो बनाया है लाइन इस पर लगाना है। इस पर क्लिक करें ताकि लाइन सिलेक्ट हो। फिर उसके बाद इफेक्ट लगाने के लिए यहाँ से हम जाएंगे एनिमेशन टैब में। एनिमेशन में जाने के बाद यहाँ से हम ऐड इफेक्ट पे क्लिक करते हैं। ऐड इफेक्ट पे क्लिक करने के बाद फिर नीचे देखेंगे जो ये वाला ऑप्शन दिख रहा है मोर इंटेंस इफेक्ट वाला, इस पर क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद फिर यहाँ से आप देखेंगे इसमें एक ऑप्शन दिया होगा, कहाँ गया, कुछ इस तरीके से ये है फ्लाई इन करके, यहाँ से आपको फ्लाई इन वाला लगा देना है। फ्लाई इन वाला लगाने के बाद हम इसको ओके कर देते हैं। ओके करने के बाद तुरंत ही आपको एक चीज़ ध्यान देना होगा, यहाँ से जो स्टार्ट वाला ऑप्शन दिया है इस पर क्लिक करके हम इसको विथ प्रीवियस कर देंगे। विथ प्रीवियस हमने कर दिया। फिर विथ प्रीवियस करने के बाद यहाँ से हम फिर से ऐड इफेक्ट में जाते हैं। ऐड इफेक्ट में जाने के बाद उसके बाद यहाँ से देखेंगे एक ऑप्शन दिख रहा है मोर एग्जिट इफेक्ट का। मोर एग्जिट इफेक्ट पे क्लिक करके फिर यहाँ से आपको डिजॉल्व आउट कर देना है। डिजॉल्व आउट हमने कुछ इस तरीके से लगा के ओके कर दिया। फिर ओके करने के बाद यहाँ से आपको इस पर ध्यान देना होगा, इसमें जाके अब इस बार हम आफ्टर प्रीवियस कर देंगे। इतना हो गया। फिर उसके बाद अब इसको हम एफ फाइव करके दिखा देते हैं। कुछ इस तरीके से हमने एफ फाइव किए, देख सकते हैं लाइन इस तरीके से बन के आ रहा है। फिर उसके बाद अब हमें इस शेप में लगाना है। इस शेप में हमें तीन इफेक्ट लगाना है, तो इसमें जो इफेक्ट लगाना है उसको भी आपको ध्यान से देखना होगा। इसमें लगाने के लिए हमने शेप को सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट करने के बाद फिर से हम जाते हैं ऐड एनिमेशन में। ऐड एनिमेशन में जाने के बाद यहाँ से जो फिर से ये ऊपर दिख रहा है पहला मोर इंटेंस इफेक्ट, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको इसमें लगाना होगा जूम वाला इफेक्ट। पहले हमने जूम वाला लगाया, कुछ इस तरीके से ये हमारा जूम हुआ। फिर जूम होने के बाद इसको हम ओके कर देंगे। ओके करने के बाद फिर से हम इफेक्ट वाले में जाते हैं। इफेक्ट वाले में जाके इसको आफ्टर प्रीवियस कर देते हैं।
कुछ इस तरीके से अब इसको F5 करके फिर से दिखा देते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर हमारा इतना कंप्लीट हो गया। अब इतना होने के बाद अभी इसमें दो इफेक्ट और लगाना है। यहाँ से हमने फिर से शेप पर क्लिक किया। शेप पर क्लिक करने के बाद फिर से हम ऐड इफेक्ट पे जाते हैं। फिर दूसरे नंबर पे मोर एम्फेसिस इफेक्ट है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद फिर यहाँ से एक ऑप्शन दिख रहा होगा ग्रो एंड श्रिंक का, तो ग्रो एंड श्रिंक आपको लगा देना होगा। कुछ इस तरीके से हमने ग्रो एंड श्रिंक लगा के ओके कर दिया इसको भी। फिर यहाँ से इसी वाले में जाके हम इसको भी आफ्टर प्रीवियस कर देते हैं। आफ्टर प्रीवियस करने के बाद अब एक लास्ट इफेक्ट और बचा है, तो उसके लिए हम जाते हैं यहाँ से मोर, मोर एग्जिट इफेक्ट पर। इस पे जाने के बाद आपको इसको भी डिजॉल्व आउट कर देना है। डिजॉल्व आउट लगाने के बाद ओके कर देंगे। फिर यहाँ से हम इफेक्ट वाले में जाके इसको आफ्टर प्रीवियस कर देते हैं। आफ्टर प्रीवियस करने के बाद हम यहाँ से इसको फिर से F5 करते हैं। देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हमारा इतना बन चुका है। अब इतना मान लीजिए अभी एक हमने बनाया है, अब बार बार यही सेम चीज़ बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको यहाँ पर इसको लेफ्ट क्लिक करके पहले दोनों को सिलेक्ट कर लेना होगा। दोनों को सिलेक्ट कर लिया हमने। सिलेक्ट करने के बाद एक बार कॉपी पेस्ट करना होगा। कॉपी पेस्ट मान लीजिए कंट्रोल सी से कॉपी करेंगे, कंट्रोल we से पेस्ट कर देंगे, आ जाएगा। या फिर मान लीजिए कॉपी पेस्ट नहीं करना है और और आसान तरीका अपनाना है, आप कंट्रोल डी कर दीजिए। कंट्रोल डी कर देंगे तो उसी का एक डुप्लीकेट आ जाता है। कॉपी पेस्ट मतलब क्या हुआ कि उसका एक कॉपी बन के नया कॉपी बनता है, मतलब एक कॉपी होकर दूसरा कॉपी आता है। फिर डुप्लीकेट में क्या होता है कि डुप्लीकेट में उसी का एक डुप्लीकेट बन के आ जाता है। कुछ इस तरीके से हुआ। फिर से हम यहाँ पर कंट्रोल डी करते हैं। पहले तो हमको सिलेक्ट कर लेना होगा। यहाँ से हमने मान लीजिए इसको फिर से सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद कंट्रोल डी कर लिए। कंट्रोल डी करने के बाद अब इसको आगे ले जाएंगे। कुछ इस तरीके से इतना हमको आगे खसका कर ले जाना होगा। तो यहाँ से हमने इसको आगे ले गए, फिर उसके बाद इसके बराबर कर देते हैं। जितना हमारा ऊपर वाला ये वाला है उसी के बराबर हमको इसको भी एडजस्ट कर देना होगा। कुछ इस तरीके से हमने किया। फिर से कंट्रोल डी करना होगा। यहाँ से हम पहले वाले को फिर से सिलेक्ट करते हैं, या फिर हम अब इस बार हमें नीचे वाले का जैसे डुप्लीकेट लेना है तो नीचे वाले को हमने सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करके कंट्रोल डी कर दिया, इसका एक डुप्लीकेट आ गया। फिर इसको भी यहाँ पर हम इस तरीके से साइड में लगा लेते हैं। कुछ इस तरीके से आपको बराबर एडजस्ट कर देना होगा सभी को। उसके बाद इसको भी सिलेक्ट करके थोड़ा सा नज़दीक कर देते हैं इसके। इतना हो गया, मान लीजिए इतना हमारा कंप्लीट हो गया। अब इतना करने के बाद आपको सभी का कलर भी चेंज करना है, तो यहाँ से हमने इसको सिलेक्ट किया। इसको सिलेक्ट करने के बाद सेव फॉर्मेट पे जाते हैं। सेव फॉर्मेट पे जाने के बाद सेव फिल पे जाते हैं। फिर सेव फिल में या फिर मान लीजिए ग्रेडियंट कलर इसमें हमने किया था, तो सेव आउटलाइन में जाके यहाँ से हमें जाना होगा, ये सेव फिल में जाके हमें जाना होगा ग्रेडियंट में।
ग्रेडियंट में जाने के बाद मोर ग्रेडियंट में जाते हैं। फिर इसमें आने के बाद अब इसका कलर मान लीजिए हमें चेंज करना है। इसका कलर चेंज करके यहाँ से हमने इसमें मान लीजिए इस बार येलो कर दिया। फिर ऐसे इस पर भी क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद इसका भी कलर चेंज कर देते हैं। इसका चेंज कलर करके हमने स्काई ब्लू लगा दिया। फिर इस पर क्लिक करते हैं। इस पर भी हमने फिर से कुछ और कलर देना है। तो यहाँ से हम इसमें जाके इसमें भी कोई और कलर देते हैं, जैसे इसमें ग्रीन कलर हमने दे दिया। कुछ इस तरीके से सभी का कलर चेंज करना है। फिर उसके बाद सभी का आउटलाइन कलर भी चेंज करना है, तो सभी का आउटलाइन कलर भी हम चेंज कर देते हैं। ऐसे ही सबको आपको सिलेक्ट कर करके सबका आउटलाइन कलर भी चेंज कर देना होगा। फिर से मान लीजिए हमने इसको सिलेक्ट किया, इसके आउटलाइन में जाना है, आउटलाइन में जाके इसका आउटलाइन कलर भी चेंज कर दे रहे हैं। कुछ इस तरीके से देख सकते हैं इतना हमारा कंप्लीट हो गया। फिर नीचे जो लाइन गई है अगर उसका भी कलर आप चेंज करना चाहते हैं तो उसका भी कलर चेंज कर सकते हैं। अगर नहीं चेंज करना है तो नहीं चेंज करेंगे, रहने दीजिए। चेंज करना चाहते हैं जैसे कुछ इस तरीके से सिलेक्ट करके आप कल उसका भी कलर चेंज कर सकते हैं। यहाँ से देख सकते हैं हमने कुछ इस तरीके से सभी का कलर वगैरह चेंज कर दिया है। आपको भी कुछ इस तरीके से सभी का कलर वगैरह चेंज कर देना है। अब इतना करने के बाद फिर से आपको पूरे को सिलेक्ट करना है। इस पर मतलब आपको पूरा सिलेक्ट करना है। पूरा सिलेक्ट करने के बाद फिर से एक बार कंट्रोल डी करेंगे। कंट्रोल डी करने के बाद अब इसको आपको पहले तो इसी के ऊपर लगा के कुछ इस तरीके से फिर ऊपर कर देना है। इतना हमने मान लीजिए ऊपर कर दिया। इतना ऊपर करने के बाद अब आपको अपना पेज स्क्रॉल करके पहले देख लेना होगा कितना ये दिख रहा है। कुछ इस तरीके से आपको एकदम ऊपर यहाँ पर लगा देना होगा। यहाँ पर देख सकते हैं हमने इतना लगा दिया। अब इतना हमारा कुछ इस तरीके से देख सकते हैं पावर पॉइंट का एनिमेशन कंप्लीट हो गया। अब इसको हम फिर से लास्ट बार एफ फाइव करके दिखा देते हैं कि हमारा एनिमेशन कैसे दिखेगा। देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हमारा अब एक एक करके आएगा। बस आपको पूरे स्टेप को ध्यान से देखना होगा। उसके बाद आप एक एक स्टेप ऐसे करते रहिएगा, वीडियो को साइड में चला के रख लीजिएगा तो आपको ये करने में आसानी रहेगा। कुछ इस तरीके से आप अपने इफेक्ट को बनाकर लगा सकते हैं। इसके बाद आप नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहते हैं कमेंट करके बता सकते हैं, हम उस पर एक डिटेल में वीडियो बना देंगे।